क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि कहीं से शॉर्ट टर्म loan मिल जाए, यानी एक दो महीने के लिए पैसा उधार मिल जाए और काम हो जाने के बाद आप उसे वापस लौटा दें, और वो भी बिना ब्याज के, यानी interest free loan? तो ठीक सोचकर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है। जी हाँ, आज बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि कैसे शॉर्ट टर्म loan यानी एक दो महीने के लिए पैसा उधार लिया जाए और उस पैसे से पैसा कैसे कमाया जाए। इसलिए कहा जाता है कि smart, intelligent, educated and rich लोग ये जानते हैं कि मनी के व्हील को कैसे घुमाया जाए। The more you rotate money wheel, the more you earn, the more you earn, the more you save. When the more you save, the more you invest, and the more you invest, you become rich. दोस्तों, बैंक हमें दो तरह से कार्ड प्रोवाइड करता है, एक debit card और credit card. और ये कहा जाता है कि प्लास्टिक मनी 21वीं सदी का सबसे बड़ा रेवोल्यूशन है। प्लास्टिक मनी को यूज करके आप रिच बन सकते हैं, लेकिन हमें यह पता होना चाहिए कि debit card और Credit Card में क्या अंतर है और कैसे Credit Card का इस्तेमाल करके हम पैसे से पैसा कमाएं। Debit card से आप तभी पेमेंट कर सकते हैं जब आपके bank account में बैलेंस हो, और debit card से पेमेंट करने पर वो पैसा इंस्टेंट आपके अकाउंट से कटता है। इसीलिए Credit Card की अपेक्षा जो 20 से 50 दिन का interest आप अपने सेविंग अकाउंट पर बचा सकते थे वो भी नहीं मिलता। और Credit Card से पेमेंट करने पर आपको 20 से 50 दिन का टाइम मिलता है जिसमें आप पेमेंट कर सकते हैं। ध्यान रखिए, Credit Card से बेनिफिट आप तभी ले सकते हैं जब आपको ये पता हो कि किस तरह से Credit Card का सही इस्तेमाल करना है। इसलिए Credit Card एक ऐसा डिवाइस है जो आपको 20 से 50 दिन का interest free loan देता है और एक्स्ट्रा बेनिफिट भी देता है। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे 5 तरीके बताऊंगा जिसमें Instant Loan यानी Credit Card का इस्तेमाल करके आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, मनी का इनफ्लो बढ़ा सकते हैं और सेविंग कर सकते हैं, और उस सेविंग के पैसे को इन्वेस्ट करके पैसे से पैसा कमा सकते हैं, जैसे बहुत सारे समझदार लोग पहले से करते आ रहे हैं। आइए समझते हैं पहली बात, make payment by credit card even if you have money in your bank account. आपके bank account में पैसा हो तब भी आप पेमेंट Credit Card से करें। आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए आप एक 2 लाख रुपए की मशीन खरीदना चाहते हैं और मशीन खरीदने के लिए अगर आप अपने bank account से पेमेंट करते हैं, चाहे वो debit card हो, ऑनलाइन आरटीजीएस हो, फंड ट्रांसफ़र हो या चेक हो, तो वो पैसा इंस्टेंट आपके bank account से कट जाता है। और अगर आपके पास पैसा ना हो तो आप ये चाहेंगे कि मुझे 2 लाख रुपए का interest free loan, instant loan मिल जाए। लेकिन अगर आप एक स्मार्ट बिजनेसमैन हैं तो बैंक में पैसा होते हुए भी आप ये पेमेंट Credit Card से करेंगे। इसके दो फायदे होंगे। नंबर 1, 2 लाख रुपए जो बैंक में आपके पास सेव है उस पर आपको 50 दिन का Interest मिलेगा। मान लीजिए एक बैंक सात परसेंट का Interest देता है, वैसे आज के समय पर बैंक पाँच परसेंट से सात परसेंट का Interest देते हैं, अलग-अलग बैंक में ये वेरी करता है। तो मान लेते हैं कि वो सात परसेंट का आपको Interest देता, तो सात परसेंट का Interest पचास दिन का लगभग उन्नीस सौ पचास रुपये होता, जो आपके लिए एक Interest सेविंग के रूप में आपके पास आएगा। इसके अलावा दो लाख रुपए जो bank account में आपके पास सेव है उसका इस्तेमाल आप वर्किंग कैपिटल के रूप में भी कर सकते हैं और पचास दिन के समय के बाद उस पेमेंट से आप अपने Credit Card की पेमेंट भी कर सकते हैं, या आप उस पैसे को कहीं और इन्वेस्ट करके दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट या बिजनेस में तो तीस परसेंट का प्रॉफिट भी ले सकते हैं। And the next, make a list of your monthly business expenses that you can shift from debit card to credit card, like fuel, diesel, petrol, travelling, आपका online shopping और किसी भी तरह के अदर एक्सपेंसेस जो आप debit card से करते हैं। और जो पैसा बीस से पचास दिन के लिए आप खर्चा केवल Credit Card पर शिफ्ट करके बचा लेते हैं, उसे आप बिजनेस में यूज कर सकते हैं। इसके अलावा बैंक आपको बहुत सारे benefit in terms of reward point और कैशबैक के रूप में भी देता है। जैसे आप फ्यूल परचेज करते हैं तो उस पर पाँच परसेंट का कैशबैक है, किसी किसी चीज़ पर दस परसेंट का कैशबैक है। आज बहुत सारे banks, H D F C, I C I C I, Axis bank, ये सारे के सारे बैंक्स बहुत सारी स्कीम्स कंपनी के साथ मिलकर डिजाइन करते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में मैं बताऊं, मैंने मैकबुक एयर खरीदा तो उसमें मुझे टेन परसेंट का कैशबैक मिला। मैंने एप्पल का फ़ोन खरीदा, उसमें मुझे टेन परसेंट का कैशबैक मिला। कई बार ऐसी स्कीम्स होती हैं जहां पर आप दस परसेंट तक केवल Credit Card से पेमेंट करके बचा सकते हैं और जो पचास दिन का समय आपको मिलता है उसको भी यूज कर सकते हैं। And the next, use of credit card and timely payment of credit card improves your CIBIL. आप कितना भी पेमेंट debit card से करते रहें, आपके CIBIL Score पर उसका कोई प्रभाव नहीं होता। लेकिन अगर आप Credit Card की पेमेंट टाइमली करते हैं तो उससे आपका CIBIL Score इंप्रूव होता है, जिसकी वजह से बाकी मिलने वाला loan आपको लो Interest रेट पर मिलता है। जैसे home loan, car loan, business loan, personal loan. जब आप ये loan लेने जाते हैं और आपका CIBIL Score हाई होता है तो बैंक आपको कम रेट ऑफ Interest पर पैसा उधार देता है, जो एक तरह से बहुत अच्छी सेविंग है। And the next, manage your track record and get tax benefit. Friends, जब आप Credit Card से पेमेंट करते हैं तो सारी की सारी ट्रांजैक्शंस आपकी स्टेटमेंट में रिकॉर्ड हो जाती हैं। इसको आप अपने बिजनेस एक्सपेंसेस में शो करके भी टैक्स का बेनिफिट ले सकते हैं। एक उदाहरण के रूप में मैंने आपको बताया था कि मैंने एप्पल का मैकबुक एयर लिया, मैंने एप्पल का मोबाइल फ़ोन लिया तो मुझे टेन परसेंट कैशबैक मिला।
वो मेरे लिए एक एक्स्ट्रा सेविंग थी। और जब उन खर्चों को मैंने अपने बिजनेस एक्सपेंसेस में डाला तो वहाँ पर मेरे टैक्सेस भी बच गए, क्योंकि टैक्स केवल उस इनकम पर लगता है जो कमाई हुई इनकम के बाद खर्चे घटाने के बाद बचती है। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा टैक्स बेनिफिट आप ले सकते हैं और उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने फर्दर इनकम जनरेशन के लिए। And the next, use your reward points as your extra income. Friends, जब आप Credit Card से पेमेंट करते हैं, चाहे वो electricity bill हो, चाहे वो फ्यूल हो, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हो, होटल एक्सपेंसेस हो या किसी भी तरह की पेमेंट हो, तो आपको बहुत सारे रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं और आप उन रिवॉर्ड पॉइंट्स को एनकैश कर सकते हैं। उस रिवॉर्ड पॉइंट के बदले भी एक्स्ट्रा बेनिफिट ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, लास्ट ईयर मैंने 50,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स में जेट एयरवेज की 20,000 की टिकट फ्री ऑफ कॉस्ट ली। मतलब वो जो 50,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स थे जो मेरे पास इकट्ठे हुए थे, उससे मैंने बीस हज़ार रुपये की जेट एयरवेज की टिकट ली और वो बीस हज़ार रुपये जो मेरे bank account से कटते वो एक तरह से मेरे लिए सेविंग है। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे रिवॉर्ड पॉइंट्स के ज़रिए भी आप एक अच्छा बेनिफिट ले सकते हैं। आजकल तो बैंक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स के रूप में Amazon voucher, travelling voucher, air ticket voucher जैसी facilities देती हैं जिनको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे वो पांच ऐसे बेनिफिट जो Credit Card यानी Instant Loan की ऑप्शन का इस्तेमाल करने के लिए आपको मिलते हैं। लेकिन कई बार ऐसी इमरजेंसी हमारे सामने होती है जहां हमें पैसे की सख्त ज़रूरत होती है। जैसे अगर मान लीजिए कोई मिस हैपनिंग हो जाए, आपको हॉस्पिटलाइज होना पड़े या कोई ऐसी दुर्घटना हो जाए जिसमें आपको इंस्टेंट पैसे की ज़रूरत हो, तो उस समय पर कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है पैसे को मैनेज करना। इसीलिए Credit Card एक अच्छा ऑप्शन है जहां पर आप इमरजेंसी में अपने Credit Card को यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, Credit Card की जो इतनी advantages हैं, इसके अलावा Credit Card की कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं जिन्हें याद रखना और समझना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड, जब भी आप कोई परचेज Credit Card से करते हैं, Credit Card का इस्तेमाल करते हैं, तो Credit Card की due date आने से पहले Credit Card की पेमेंट ज़रूर करें, क्योंकि Credit Card जो आपको 50 दिन तक का loan एक तरह से देता है, आपको चीज़ें क्रेडिट पर देता है। अगर आप पेमेंट टाइम से नहीं करते और एक भी दिन अगर एक्स्ट्रा होता है तो आपका जो इंटरेस्ट फ्री पीरियड था उसका भी इंटरेस्ट लग जाता है। और आपको पता होगा कि Credit Card का रेट ऑफ interest भी बहुत हाई होता है। 24 से 30% का इंटरेस्ट और penalty credit card company charge करती है। इसीलिए हमेशा Credit Card की पेमेंट टाइमली करें। And the next, late payment की इंटरेस्ट और पेनल्टी पे करने के बावजूद भी आपका CIBIL Score घट जाता है, जिससे आपको भविष्य में मिलने वाले loan में बहुत कठिनाइयाँ होती हैं या महंगे रेट ऑफ interest पर आपको loan मिलता है। एंड द नेक्स्ट, कई बार हम अनवांटेड चीज़ों की शॉपिंग कर लेते हैं जिनकी हमें वर्तमान में ज़रूरत नहीं है, तो ऐसी शॉपिंग से ज़रूर बचें और Credit Card का इस्तेमाल अपनी इनकम को बढ़ाने में करें, ना कि उसका इस्तेमाल आपके सामान्य खर्चों में करें।
एंड द नेक्स्ट, कई बार क्रेडिट फैसिलिटी होने की वजह से हम वो अनवांटेड एक्सपेंसेस कर देते हैं जिनका एक्सपेंस हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। इसीलिए Credit Card का इस्तेमाल करते समय ये ज़रूर ध्यान रखें कि आप कौन सा खर्चा करने जा रहे हैं और कौन सा ऐसा खर्चा है जिसका आपकी लाइफ में कोई बहुत बड़ा महत्व नहीं है। And the next, credit card से कैश विड्रॉल ना करें, मतलब पेटीएम जाकर विड्रॉल ना करें, क्योंकि उसमें आपको 50 डे का क्रेडिट नहीं मिलता, 50 डे interest free loan नहीं मिलता। फ्रॉम द डे फर्स्ट आपको महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पर पैसा उधार मिलता है। इसीलिए कैश विड्रॉल के लिए Credit Card का इस्तेमाल ना करें। और जैसे जैसे आप Credit Card का सही तरीके से इस्तेमाल और राइट टाइम पर पेमेंट करते जाएंगे, आपके क्रेडिट लिमिट भी बढ़ती जाएगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।